हेलो, नमस्ते students. YouTube channel IndiaOldDays में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम इस वीडियो में गुप्तों का आर्थिक जीवन कैसा था के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियोज़ में हमने गुप्तों की जो मूर्तिकला है वो उसका इतिहास क्या था, या फिर गुप्तों की, गुप्तों के जो मंदिर थे उनकी विशेषताएँ, इन सब चीज़ों के बारे में हम पढ़ चुके हैं। तो आप हमारे YouTube YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिलें। और हमारे जो भी वीडियो हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, तो वीडियोज़ को बार बार देखिएगा, आपका मनोबल बढ़ेगा। और साथ ही आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, और यदि कोई हमारे वीडियो में आपको कमी लगे, गलती लगे तो आप हमें बता सकते हैं, हम सुधार करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो पढ़ते हैं गुप्तों का आर्थिक जीवन। गुप्त राजाओं का शासनकाल आर्थिक दृष्टि से समृद्धि एवं सम्पन्नता का काल था। कृषि की उन्नति पर विशेष ध्यान दिया गया। अमरकोश में लोहे से बने हलके फाल के लिए पांच नाम दिए गए हैं, जिससे पता चलता है कि यह महत्वपूर्ण कृषि उपकरण सर्वसुलभ था तथा इसका उपयोग भूमि जोतने के लिए किया जाता था। कालिदास ने कृषि तथा पशुपालन को राष्ट्रीय संपत्ति का एक बड़ा साधन निरूपित किया है। धान, गेहूं, गन्ना, जूट, तिलहन, कपास, ज्वार बाजरा, मसाले, धूप, नील आदि उत्पन्न किए जाते थे। सिंचाई की समुचित व्यवस्था थी। उद्योग धंधे उन्नति पर थे। कपड़े का निर्माण करना इस काल का सर्वप्रमुख उद्योग था, जिससे बहुसंख्यक लोगों को जीविका मिलती थी। इसके अलावा हाथीदांत की वस्तुएं बनाना, मूर्तिकारी, चित्रकारी, शिल्प कार्य, मूर्ति के बर्तन बनाना, जहाजों का निर्माण आदि इस इस समय के कुछ अन्य उद्योग धंधे थे। गुप्त युग में व्यापार व्यवसाय के क्षेत्र में भी अभूतपूर्व प्रगति हुई। व्यवसाय के क्षेत्र में भी अभूतपूर्व प्रगति हुई। व्यवसाय एवं उद्योग का संचालन श्रेणियां करती थी। श्रेणी एक ही प्रकार के व्यवसाय अथवा शिल्प का अनुसरण करने वाले लोगों की समिति होती थी। मंदसौर के लेख में पटवायश्रेणी अर्थात रेशमी सूत बुनने वालों की समिति तथा इंदौर लेख में तैलिक श्रेणी का उल्लेख मिलता है। श्रेणियां बैंकों का बैंकों का भी काम करती थी और इस रूप में अपने सदस्यों को सूद पर धन देती थी। प्रत्येक श्रेणी का एक प्रधान तथा चार या पांच व्यक्तियों की एक कार्यकारिणी होती थी। बृहस्पति स्मृति से पता चलता है कि ईमानदार वेदों तथा अपने कर्तव्यों के ज्ञाता योग्य आत्मसंयमी और कुलीन व्यक्ति ही श्रेणियों के प्रबंध अधिकारी नियुक्त किए जाते थे। श्रेणियां स्वायत्तशासी संस्थाएं थी जिनके अपने नियम और कानून होते थे। राज्य सामान्य तौर से उसका उनका सम्मान करता था। स्मृतियों में राजा को निर्देश दिया गया है ठीक है, स्मृतियों में राजा को निर्देश दिया गया है कि वह श्रेणियों के रीति रिवाजों का पालन करवाए, अपने सदस्यों के झगड़ों का निपटारा वे स्वतः करती थी। प्रत्येक श्रेणी के पास अपनी अलग अलग मुहर होती थी। वैशाली से एक संयुक्त श्रेणी की दो सौ चौहत्तर मुद्राएँ प्राप्त हुई हैं। इसमें साहूकार, व्यापारी तथा सौदागर सम्मिलित हैं। व्यापार व्यवसाय में नियमित सिक्कों का प्रचलन हुआ। गुप्त राजाओं ने सोने, चांदी, तांबे के बहुसंख्यक सिक्के चलवाए। इस समय सोने तथा चांदी के सिक्कों का अनुपात एक अनुपात सोलह था। सामान्य लेन देन कौड़ियों में होता था। व्यापारिक विकास। गुप्त युग में व्यापारिक प्रगति हुई। लंबी एवं चौड़ी सड़कों द्वारा प्रमुख नगर जुड़े हुए थे। भड़ौच, उज्जैनी, प्रतिष्ठान, विदिशा, प्रयाग, पाटलिपुत्र, वैशाली, ताम्रलिप्ति, मथुरा, अहिच्छत्र, कौशांबी आदि प्रमुख व्यापारिक नगर थे। चंद्रगुप्त द्वितीय ने उज्जैनी को अपनी द्वितीय राजधानी के रूप में विकसित किया था। इसने शीघ्र ही वैभव तथा समृद्धि में पाटलिपुत्र का स्थान ले लिया। मत मृच्छकटिकम से पता चलता है कि यहाँ अनेक धनाढ्य श्रेणी तथा श्रेष्ठी तथा सौदागर निवास करते थे। माल ढोने के लिए गाड़ियों तथा जानवरों का प्रयोग किया जाता था। गंगा, ब्रह्मपुत्र, नर्मदा, गोदावरी, कृष्णा एवं कावेरी नदियों द्वारा भी व्यापार होता था। भारतीयों ने मालवाहक जहाज़ों का निर्माण किया था। कुछ जहाज़ों में एक साथ 500 तक व्यक्ति बैठ सकते थे। विविध प्रकार के कपड़े, मसाले, खाद्यान्न, नमक, बहुमूल्य पत्थर आदि सामग्रियाँ एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाई जाती थी। इस समय बंगाल में ताम्रलिप्ति प्रमुख बंदरगाह था। देखिएगा, कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं ताम्रलिप्ति क्या था, किस काल से संबंधित था और कहाँ स्थित था। ठीक है, तो ताम्रलिप्ति है वह गुप्त काल का प्रमुख बंदरगाह था, ये बंगाल में स्थित था। यहाँ से चीन, लंका, जावा, सुमात्रा आदि देशों के साथ व्यापार होता था। पश्चिमी भारत का प्रमुख बंदरगाह भृगुकच्छ जो भड़ौच में था, जहाँ से पश्चिमी देशों के साथ समुद्री व्यापार होता था। स्थल मार्ग के द्वारा भी भारत का व्यापार यूरोप के साथ होता था। दक्षिणी पूर्वी एशिया के विभिन्न देशों के साथ भी भारत का व्यापार उन्नति पर था। कपड़े, बहुमूल्य पत्थर, हाथीदांत की वस्तुएँ, गरम मसाले, नारियल, सुगंधित द्रव्य, नील, दवाएँ आदि निर्यात की प्रमुख वस्तुएँ थी। व्यापारी एक स्थान से दूसरे स्थान को माल लेकर जाते समय समूह में चलते थे। इसे सार्थ तथा इसके नेता को सार्थवाह कहा जाता था। व्यापारियों की समिति भी होती थी जिसे निगम कहा जाता था। निगम का प्रधान कौन होता था? श्रेष्ठी। तो निगम का प्रधान श्रेष्ठी कहलाता था। रोम के साथ व्यापारिक संबंध। रोम के साथ स्थल मार्ग से व्यापार किया जाता था तथा यह चौथी सदी में इतना अधिक विकसित हुआ कि सिल्क जो आलियन के काल में सोने से तोलकर बिकता था तथा धन एवं कुलीन वर्ग की विलासिता की वस्तु था। वह जूलियन के काल में इतना सस्ता हो गया कि सामान्य मनुष्य भी उसे खरीद सकता था। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने गुप्तों की आर्थिक व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त की और ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अतः वीडियो को बार-बार देखें, याद करें और बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।